सोलन में यूथ कांग्रेस द्वारा प्रदेश में बढ़ती महँगाई के खिलाफ रोष रैली निकाली गई। रैली के माध्यम से भाजपा सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई और भाजपा को याद दिलाया गया कि उन्होंने सत्ता में आने से पहले भारत की जनता को क्या वायदे किए थे, जिनके आधार पर उन्होंने सत्ता भी हासिल की थी। ये प्रदर्शन यूथ कांग्रेस कार्यवाहक प्रदेश अध्यक्ष यदुपति ठाकुर और जिला यूथ कांग्रेस अध्यक्ष अमित ठाकुर की अध्यक्षता में आयोजित किया गया। प्रदर्शन रेस्ट हाउस से आरंभ हुआ और उपायुक्त कार्यालय में संपन्न हुआ। प्रदर्शन में भारी संख्या में यूथ कांग्रेस के पदाधिकारियों ने भाग लिया। अमित ठाकुर और यदुपति ठाकुर ने भाजपा पर तीखे प्रहार करते हुए कहा कि आम जनता देश में बढ़ रही महँगाई से बेहद परेशान है। पेट्रोल, डीजल और गैस के दाम देश की जनता के लिए खौफ पैदा कर रहे हैं। महँगाई अपने चरम पर पहुँच चुकी है। आम जनता की जीवन बढ़ती महँगाई से दूभर हो चुका है। उन्होंने कहा कि एक तरफ़ देश में बेरोजगारी बढ़ रही है, उसकी दोगुनी रफ्तार से महँगाई बढ़ती जा रही है। जो वायदे भाजपा सरकार ने सत्ता हथियाने के लिए देश की जनता से किए थे, वे उसे पूरी तरह भूल चुकी है। उन्होंने कहा कि देश की जनता अब भाजपा की वास्तविकता पूरी तरह से जान चुकी है। आने वाले चुनावों में उन्हें इसके परिणाम भुगतने पड़ेंगे।
आज सोलन युवा कांग्रेस के द्वारा यहाँ डीसी पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस से डीसी ऑफिस तक रैली निकाली गई, जिसमें आज का जो हमारा एजेंडा था, जो आपको मालूम होगा, देश में और प्रदेश में जो डीजल और पेट्रोल के जो दाम में बेतहाशा वृद्धि जो की गई है, साथ में जो हमारी रोज़मर्रा की जो आइटम है और सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो हमारा रसोई गैस की जो एलपीजी गैस उसके भी जो दाम बढ़ाए गए हैं, उस एवज में युवा कांग्रेस ने एक आक्रोश रैली निकाली है। और उसमें हम यही आपके माध्यम से सबको बताना चाहते हैं कि जिन बड़े बड़े वादों को लेकर केंद्र में चाहे वो मोदी सरकार चाहे प्रदेश में जयराम सरकार काबिज हुई थी, आज वो उसको पूरी तरह फेल है। आप देखिए, आज देश का अन्नदाता, देश का किसान सड़कों पे बैठा है, लेकिन उसकी कोई सुनवाई नहीं हो रही। आज चाहे देश की बात करें चाहे प्रदेश की बात करें, एक आम जनता तक त्रस्त है। महँगाई को लेकर बड़े बड़े वादे किए गए थे कि अब की बार मोदी सरकार बहुत ही महँगाई की मार, वो टोटल फेलियर है। चाहे वो प्रदेश में जयराम सरकार है, चाहे केंद्र में मोदी जी की सरकार है, वो टोटल फेलियर है। और यहाँ पे जिन वादों को लेकर आपको मालूम होगा कि आज जो हमारे रोजगार बेरोजगारी के ऊपर हमारे आज जो देश और प्रदेश का जो युवा है आज पकौड़े तलने पर मजबूर हो गया है। आपको मालूम होगा कि जिस तरीके से जिस तरीके से बड़े बड़े वादे किए गए थे वो सारे टोटली आज जो है उस पर केंद्र सरकार बुरी तरह से विफल हुई है। आज इन्हीं को इन्हीं मुद्दों को लेकर युवा कांग्रेस ने एक ज्ञापन उपायुक्त महोदय के महोदय के माध्यम से राज्यपाल महोदय को दिया है और अभी अगर इस पर कोई कार्रवाई नहीं होती तो भविष्य में भी युवा कांग्रेस इस आंदोलन को और उग्र करेगी।
ये आज पूरे भारतवर्ष में जिस प्रकार से महँगाई अपने चरम सीमा पर पहुँची है, आपने देखा होगा कि पेट्रोल और डीजल के जो दाम हैं, आसमान को छू रहे हैं, रसोई गैस के जो दाम है वो आसमान को छू रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो केंद्र में जो भाजपा सरकार है, महँगाई को कम करने में पूर्णता रूप से नाकाम है। और जो केंद्र सरकार, जो भाजपा से संबंधित सरकार है, भाजपा के अन्य दल उसमें शामिल है, कोई भी महँगाई के ऊपर बोलने को तैयार नहीं है, महँगाई के ऊपर अंकुश लगाने को तैयार नहीं है। दूसरी तरफ जो कोरोना महामारी के कारण जो है लोग आर्थिक तौर पर जो कमज़ोर हुए थे, उनके ऊपर जो है मरहम लगाने की बजाय जो है उनके ऊपर जो है अत्याचार किया जा रहा है। आपने देखा होगा कि जो तेल भारत से आयात होके, निर्यात होके जो है दूसरे देशों में जा रहा है, नेपाल में जा रहा है, श्रीलंका में जा रहा है, वहाँ पे जो है तेल के दाम कम है और भारत में जो है तेल के दाम जो है ज़्यादा है। इसलिए पूरे हिमाचल प्रदेश में जो है युवा कांग्रेस के बैनर तले महँगाई के खिलाफ, पेट्रोल डीजल के जो बढ़ते हुए दाम हैं उनके खिलाफ हम केंद्र सरकार के खिलाफ जो है धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। आज उसी कड़ी में सोलन में बड़े भाई अमित ठाकुर जी की अगुवाई में एक विरोध प्रदर्शन का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें हमारे प्रभारी सोलन जिला के प्रदेश महासचिव गोल्डी चौधरी जी हमारे बीच हैं। विभिन्न विभिन्न ब्लॉकों से आए हुए जो हमारे पदाधिकारी हैं वो हमारे साथ हैं। इसके बाद जो है हम सारे साथी जो है बाजार में एक विरोध रैली का आयोजन करेंगे और विरोध प्रदर्शन के माध्यम से जो है हम प्रदेश सरकार को और भारत सरकार को जो है चेतावनी देंगे कि आए दिन दिनों के बाद अगर ये पेट्रोल और डीजल के ऊपर जो महँगाई जो बढ़ रही है, रसोई गैस की है, खाद्य पदार्थों में जो बढ़ोतरी हो रही है, उनके ऊपर जो है अंकुश नहीं लगाया गया तो युवा कांग्रेस जो है उग्र आंदोलन करने से भी पीछे नहीं हटेगी।